कृष्फल वर्ल डिजाइनिंग। इचली कलाफ में हमने एक CPA Körper k scale का यूज देखने और आज की क्लाफ में क्रॉप टूल का यूज देखेंगे। च 1917 असे पंप्रीम सब्सक्राइब देखा है। तो आपने देखा होगा कई बार ऐसा भी होता है कि फोटो सही नहीं आती उसका बैक्ग्राउंड रहता या तो उपर नीचे तिर्शी हो जाती फोटो कोई न कोई दिक्कत आ जाती है अगर तो आप फोन से उसको इडिट करते हैं और जब आप इडिट करते हैं तो आपने देखा होगा कि इसमें आपको क्रॉप का भी option दिखाई देता है और जब आप उसके क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें भी बहुत सारे ratio दिये रहते हैं आपको किस टाइप से इमेज क्लिक करना है इसक्वेर में करना है या रेक्टंगल में करना है जिस भी टाइप से करना है तो आपको आप पी option दिए रहते हैं अब आप फोटो सॉप में देखेंगे तो आपको भी उसी ताइप से मिलते चुलते आपसन दिखेंगे कुछ आपसन आपको इसमें ज्यादा मिलेंगे कि यह बहुत बड़ा सॉप्ट वेर है फोटो एडिटिंग का तो चली अब हम स्टार्ट करते हैं क्रॉप्टूल का यूज जैसे यह इमेज है इसमें आप देखेंगे कि यह बाउंडिंग बाक्स आपको दिख रहे हैं तो आप इसको पकड़के इमेज को क्रॉप कर सकते हैं यह देखें आप चाहें तो टॉप से कर सकते हैं चाहें तो ब यहां पर देखेंगे कि commit current crop option तो यहां पर check पर आप click करेंगे तो यह crop हो जाएगा आप देखेंगे कि वह पीछे का जो card था वह नीज हो रहा है मतलब यह मेरी image click हो चुकी है अब जब आप इसमें दुबारा आप देखेंगे कि crop tool में हम हैं लेकिन यहां पर bonding box आपको नहीं तो आप image पर जैसे click करेंगे आपको handle so होने लगेंगे यह देखेंगे अब आपको पीछे का हिस्सा भी दिखने लगा अब आप चाहेते हैं अगर तो वह पुराना जो हिस्सा था आपका वह भी आपको मिल जाएगा photo में जब तक आपकी photo save नहीं होगी अगर आप इसको save कर कर देंगे तो आप देखेंगे कि वह permanently delete हो जाता है अभी आप जैसे देखेंगे यह पीछे आपको 14 में थोड़ा फक्क पोटो को zoom out करता हूं यह देखेंगे अभी आपको यह हिस्सा दिख रहा है जैसे मैं यह पूरी image क्लिक करता हूं यह girl देखेंगे आप अभी आपको दिख रही है, blur में और जैसे मैं crop करूंगा तो अभी नी दिख रही है लेकिन जैसे मैं इसमें फिर दुबारा crop करने के लिए handle क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यह दुबारा दिखने लगी मतलब अब यह photo में हैं सिर्फ हमें दिखने ही लेकिन अगर एक बार shape कर दिय तो फिर यह हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी और दूसरा अपन जो है यहां पर डिलीट क्रॉप्ट अगर इसमें मैंने क्लिक कर दिया और फिर मैंने क्रॉप किया अब देखें कि आपको पर्मानेटली डिलीट हो चुकी है नहीं दिख रही है वह गल जो थी वह नहीं दिख रही है सिर्फ यह बवाई दिख रहा है अगर मैं शेप कर दिया उसको तो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी अब मैं इसको कंट्रोल जेट करता हूँ कंट्रोल एल्ट जेट कर सकते हैं आप या बहुत सारे एक्षन करने के बाद या फाइल में जाके रिवर्ट कर दीजें तो आपकी पूरानी फोटो एक बार में ही पूरी जो इस्टार्टिंग में थी आपकी फोटो जैसी थी वैसे ही एक बार में ही फाइल में जाके रिव जाए बिश्ब होए है मैं रेसियो मतलब आप जयासे भी में इच emitted कौने का है को आप कौने आप हाइट बित अपने हिसाब से अपने हिसाब कर नेज कर सकते है है इसमें पुख हिसाब से आपकी इमेज क्राप होगी、 दुपरा आपसर है ओरिजिनल लिप रिचियो Summen जो इमेज का रेशियो जो है, मतलब जितनी भी इमेज की हाइड बिट्थ है उसी रेशियो में ये इमेज आपकी क्रॉप होगी, ये देखें, इसमें आप और पूछ भी नहीं कर सकते हैं, जो इमेज का साइज हो इसी साइज में इमेज आपकी क्रॉप होगी, और दूसरा है इस्क्वेर, इस्क्वेर बहुत अच्छा उपसन है, तो इसमें आप देखेंगे तो आपकी इंस्टाग्राम में 1080y 1080 की इमेजें फ्यूज होती है, इस्क्वेर बेस में और फोटो और फेस्बुक में आपकी इस्क्वेर बेस में पोस्ट डल जाते हैं, तो आसानी से आप इस्क्वेर में अगर कोई भी फोटो एडिट करते हैं, तो वो आपकी इंस्टाग्राम में बहुत अच्छे से फिड होती है, बिल्कुल भी बलर नहीं होती, तो इस्क्वेर मतलब है 1 by 1, यानि जितनी भी लंब जोड होता है, वो इस्क्वेर मतलब 1260 by 700 भी सायद से ऐक emergency exchange बनाएं तो आपका youtube का ब्हुत पर्फिक्त तरीके से बने प्रेशियो में आप यहां पर देखेंगे तो कुछ आपसन दिया इसको अपने हिसाब भी कर सकते हैं मतलब हाइट बिट अपने हिसाब से दे सकते हैं मतलब जैसे आप यहां पर चाहें तो आप सौरी 20 भाई 10 देखकते हैं मतलब चौडाई की लंबाई मतलब बिट जितनी भी है उसकी हाइट हाफ है इसको आप यहां पर क्लिक करेंगे तो यह आपसन क्लियर हो जाते हैं तो आपको क्रॉप पूल के यूज समझ में आ गया होगा मैं इस फाइल को रिवर्ट करता हूँ क्लिक करता हूँ प्रॉप हो गई रिवर्ट करता हूँ जो जैसी मैं दी इमेज थी फार्मेट में मुझे मिल चुकी है औरिजिनल इमेज अब आप यहां पर देखेंगे एक दिया हुआ है इसके लिए मैंने एक दूफरी में जो पेन करके रखी हुई है यह इमेज इसमें आप देखेंगे कि यह ऊपर का हिस्सा है और यह जो नीचयों का हिस्सा है यहां पर यह थोड़ा सा इमेज तिर्ची है तो इसी के लिए इस्ट्रेटन यूज किया जाता है अब आप इसको अगर यहां पर लाकर रखेंगे तो आप देखेंगे कि यह इमेज तिर्ची है यह देख लिए आप यहां से यहां तक यह बिल्कुल सीधी इमेज नहीं है तो आप यहां पर स्ट्रेटन पर क्लिक करेंगे और इसके स्टार्टिंग पॉइन पर यहां पर क् और आप देखेंगे कि यह crop का option भी बोल रहा है कि अगर आप करना चाहते हैं तो इंडरप्रेस कीजिए आपका crop हो जाएगी वह image मैं crop करता हूँ आपको और दिखाता हूँ अब आप इसको नीचे करता हूँ मैं मूब टूल से इमेज बिल्कुल सीधी हो चुकी है आप कंट्रोल जेट करेंगे पुरानी इमेज आपकी यह तिरसी वाली यह कंट्रोल यह देखेंगे आपको यह पूरी image समझ में आएगी है यह देखेंगे अब जैसे मैंने सी प्रेस किया क्रॉप्टूल एक्टिव हो गया अब आप यहा गोल्डन स्पायरल यह फारी चीजों को मैं आपको यूज करके दिखाता हूं जैसे आपने यहां पर क्लिक किया क्रॉप के लिए यहां पर तीन रो एंड तीन कॉलम आपको सो हो रही है तीन-तीन हिस्सों में यह बटा हुआ है और इस बहुत शांदार टूल है यह रूला मैं आपको यह सारी चीज़यगा अभी आपको डूल का यूज कॉझ बताता हूं कि टूल उपर कैसे करता है और आप grid में click करेंगे तो आप देखेंगे बहुत वारी grid बन गई अब जब आप click करने के लिए आएंगे तो आप देखेंगे कि ये बहुत वारी grid आपकी बन चुकी है ये सिर्फ option है आप किस टाइप में आपको कौनसा option आपको अच्छा लगता है उस टाइप में आप कर सकते हैं ये डाइगनल है ये ट्रेंगल है गोल्डन रेशियो गोल्डन इस्पाइरल तो सबसे अच्छा रूल अब थर्ड होता है इसमें इमेज आपको दिखती है और समझ में भी आती है चीज़े यहां पी एक option हो रहा है कि जैसे भी दिख रहा है मैं जैसे में crop करने जाता हूं फिर भी ये show होता रहता है तो अगर आप चाहते हैं तो ये auto show को आप कर दीज तो थोड़ा सकत बैक ग्राउंड को देखने को जो इमेज है ना उसको देखने में थोड़ी से दिख्कात आती है उसके पॉइंट को इसको आप auto show overlay पर रख दीजे और इसको कर दीजे rule of third पर और यहां पर है never show भी कर सकते हो कभी फो नहीं होगा always show ये तो पता है आपको cycle overlay ले cycle overlay इस पर आप क्लिक करेंगे और प्रेस करेंगे तो आपको one by one for a option आपको दिखते जाएंगे अभी नहीं दीखें क्योंकि मैंने इसको always show पर नहीं रखा हुआ है अब आप और प्रेस करेंगे तो ये देखेंगे आपको one by one option दिखते जा रहे है इसमें एक चीज आवर है जैसे ही आप क्रॉप करते हैं तो आप देखेंगे कि हाँ पर एक dots हो रहा इस image पर नहीं दिख रहा भी अगर इस image में जाता है ये देखें आपको dot अगर आप इसको rotate करते हैं इसको मैं कर लेता हूँ rule up third में अगर आप इसको rotate करते हैं कॉर्णर में आप क्लिक करके अगर इसको आप रोटेट करेंगे आप देखेंगे कि इस सर्कल से ही रोटेट हो रहा है बिल्कुल सर्कल से इस point को अगर आप यहां पे ले गए तो आप देखेंगे कि वो उस area से remove हो रहा है वो उस जगह से remove हो रहा है आप center से remove नहीं हो रही है यह चीज़े इस point को आप जहां चाहे center point बना कि उसको आप click कर सकते हैं और crop कर सकते हैं यहां पर एक है option setting यूज classic mode classic mode चाहो तो आप यूज कर सकते हो classic mode में यह होता है कि आप जिधर ले जाएंगे crop के उधर जाएगा और यह पुराना बरजा ने थोड़ा सा इसलिए classic mode अभी पर दिया हुआ है यहां पर मैं इसको करता हूँ sow crop area तो sow crop area को कर मैं uncheck करता हूँ इसको आप करता हूँ तो आप देखेंगे कि पीछे जो है वो थोड़ा सा जो blur दिखता था वो नहीं दिख रहा है यह देखें पीछे dark area दिखने लगता था और जो मैं जिस section को मैं crop कर रहा हूँ सिर्फ वो section highlight रहता था अब आप यहां पर देख रहे हैं तो पूरा section highlight है सिर्फ crop का आपको handle दिख रहे हैं तो इसका सिर्फ यह हुज है इसको sow किया आप देखेंगे कि पीछे थोड़ा फर dark type को दिख रहा है जितने में handle है वो focus है वो section auto center preview अब इसमें आप देखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है मैं अगर ले जा रहा हूँ handle को जिस तरफ उस तरफ हो जा रहे है और अगर आप इसको on कर देते है auto center को आप देखेंगे कि इसको click करके वो पूरा एक center पे image जा रही है यह जो canvas है ना उसके center पे वो crop करन के लिए ले जा रहा है मुझे यह देखें समझ पा रहे होंगे आप मेरा कहने के मतलब और उसमें image move नहीं हो रही थी और अगर आप चाहते हैं फिर्फ image को move कराना तो आप image को भी move कर रहा सकते है क्लिक करके तो मैं करता हूँ crop और यहां फे करता हूँ reverse पूरी file मेरी समझ में आ गया होगा अगर crop tool फे related कोई doubt है तो आप comment करके पूछिएगा thank you good day